अब घर बैठे कीजिए जियोग्राफी ऑप्शनल आईएएस की पूरी तैयारी, जुड़िए हमारे ऑनलाइन बैच से। इसमें मिलेंगे आपको 500 प्लस लेक्चर्स, समय समय पर टेस्ट सीरीज तथा 24 घंटे की कॉल सपोर्ट। एडमिशन के लिए दिए गए नंबर पर कॉल या मिस्ड कॉल करें। नमस्कार, सिविल स्ट्रीम रेडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट आदित्य और आज हम बात करने वाले हैं भारत सरकार के न्यू आईटी एक्ट के बारे में। आखिर क्यों ये विषय चर्चा में है, इससे संबंधित संपूर्ण विश्लेषण हम आज के इस पॉडकास्ट के माध्यम से करने वाले हैं। हम हमारे प्रत्येक पॉडकास्ट के में अपने विषय से संबंधित एक प्रश्न देते हैं, आप उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। सरकार और सोशल मीडिया कंपनियों के बीच नए आईटी नियमों को लेकर विवाद थम नहीं रहा है। हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय ने WhatsApp को नोटिस भेजकर अपनी गोपनीयता नीति के एक विवादास्पद अपडेट को वापस लेने के लिए कहा है, जो भारतीयों के डेटा संरक्षण हेतु खतरा हो सकता है। इसके साथ ही सोशल मीडिया पर Facebook और Twitter जैसे सोशल नेटवर्किंग साइट्स के बंद होने की भी चर्चा खूब हो रही है। भारत सरकार के नए आईटी नियमों के खिलाफ मैसेजिंग ऐप WhatsApp कोर्ट पहुंच गया है। वहीं सरकार ने सभी कंपनियों को नोटिस भेजकर पूछा है कि नियम का पालन अब तक क्यों नहीं किया गया। सरकार और सोशल मीडिया कंपनियों के बीच विवाद नए आईटी नियमों की वजह से शुरू हुआ है, जिन्हें भारत सरकार ने 26 मई से लागू कर दिया है। प्रमुख बिंदु। नए नियमों के अनुसार WhatsApp और Facebook जैसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए भेजे और शेयर किए जाने वाले मैसेजेस के ओरिजिनल सोर्स को ट्रैक करना जरूरी है। यानी अगर कोई गलत या फेक पोस्ट वायरल हो रही है तो सरकार कंपनी से उसके ओरिजिनेटर के बारे में पूछ सकती है और सोशल मीडिया कंपनियों को बताना होगा कि उस पोस्ट को सबसे पहले किसने शेयर किया था। नए नियमों के अनुसार सोशल मीडिया कंपनियों को किसी पोस्ट के लिए शिकायत मिलने पर उसके खिलाफ कार्रवाई करनी होगी। इसके लिए कंपनियों को तीन अधिकारी, चीफ कॉम्प्लायंस अफसर, नोडल कॉन्टैक्ट पर्सन और रेसिडेंट्स ग्रीवांस अफसर को नियुक्त करना होगा। ये अधिकारी भारत के ही रहने वाले होने चाहिए और इनका contact number social media website के अलावा ऐप पर होना अनिवार्य है ताकि लोग शिकायत कर सके। इसके साथ ही अधिकारियों के लिए शिकायत का अपडेट देने के लिए पंद्रह दिनों समय सीमा भी तय की गई है। कंपनियों को पूरे सिस्टम पर नजर रखने के लिए स्टाफ रखने को कहा गया है। नए आईटी नियमों का सरकार ने बचाव किया है और कहा है कि इसमें किसी के निजता का हनन नहीं होता है। सरकार का कहना है कि नए आईटी नियमों के तहत देश की संप्रभुता या सार्वजनिक व्यवस्था और देश की सुरक्षा से जुड़े बेहद गंभीर अपराध वाले संदेशों को रोकने या उसकी जांच के लिए ही उनके मूल स्रोत की जानकारी मांगने की जरूरत है।
नए आईटी नियमों की घोषणा 25 फरवरी को की गई थी और Twitter, Facebook, Instagram और WhatsApp जैसी सोशल मीडिया कंपनियों को इसे लागू करने के लिए तीन महीने का समय दिया गया था। नियमों का पालन न करने के परिणामस्वरूप इन सोशल मीडिया कंपनियों पर कार्रवाई की जा सकती है। WhatsApp ने नए आईटी नियमों को लेकर भारत सरकार के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में केस दायर कर नियमों को रोकने की मांग की गई है। WhatsApp का कहना है कि नए नियमों से यूजर्स की प्राइवेसी प्रभावित होगी। ये एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ देगा और लोगों के निजता के अधिकार को मौलिक रूप से कमजोर कर देगा। नए आईटी नियमों से आम लोगों को क्या नुकसान होगा? आपको बता दें कि नए नियमों के अनुसार WhatsApp को सभी मैसेजेस को ट्रेस करना होगा और यूजर्स के सभी प्राइवेट मैसेजेस का हिसाब कंपनी के पास रहेगा। इसके साथ ही सोशल मीडिया कंपनियां यूजर्स का और भी डेटा कलेक्ट करेंगी। अगर कंपनियां नए नियमों को नहीं मानती है तो उन पर मौजूदा आईटी एक्ट के तहत ही एक्शन होगा। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा था कि ये कोई कानून नहीं है और ये सिर्फ गाइडलाइन है। अगर सोशल मीडिया कंपनियां नई गाइडलाइन को फॉलो नहीं करती हैं तो उन पर मौजूदा आईटी कानून के तहत कार्रवाई होगी। नए आईटी नियमों के खिलाफ WhatsApp कोर्ट पहुंच गई है, लेकिन गूगल और Facebook का कहना है कि वे नए नियमों का पालन करने की कोशिश कर रहे हैं। Facebook ने कहा कि हम नए नियमों का पालन करने के लिए सुधार करने की ओर काम कर रहे हैं। माइक्रोब्लॉगिंग साइट Twitter ने केंद्र सरकार की तरफ से नई गाइडलाइन को लागू करने के लिए छह महीने का समय मांगा है। वहीं भारतीय माइक्रोब्लॉगिंग साइट कोवैप ने सरकार की गाइडलाइन को लागू कर दिया है। आज का प्रश्न, भारत सरकार ने न्यू आईटी एक्ट को कब लागू किया? ऑप्शन ए 23 मई 2010, ऑप्शन बी 20 जून 2020, ऑप्शन सी 20 मई 2021, ऑप्शन डी 26 सितंबर 2020। आप विकल्प ए बी सी डी में से कोई एक विकल्प का चयन कर अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसी के साथ आज का हमारा पॉडकास्ट समाप्त हुआ। अब अगले पॉडकास्ट में हम एक नए टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। इसी तरह के पॉडकास्ट हमेशा पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।